जब हमने लहसुन फसल को अपने खेतों के अंदर लगाया था, उस टाइम हमारे दिमाग में सिर्फ एक बात थी कि अब की बार हम पिछले साल से ज़्यादा उत्पादन अपने खेतों से लहसुन का लेंगे। दोस्तों, अभी लहसुन की फसल है वो लगभग हंड्रेड डे मतलब सौ दिन से पार होने वाली है या हो चुकी है। बहुत सी जगह तो 110 दिन की भी लहसुन फसल है वो हो चुकी है। अब हमारा ध्यान केवल और केवल उसके कंद के ऊपर होना चाहिए। तो दोस्तों, इस वक्त हमें अपनी फसल के अंदर कौन कौन सी सावधानी रखनी है, किस तरह के खाद अपने खेतों के अंदर डालने, अगर हमारी वेजिटेटिव ग्रोथ ज़बरदस्त तरीके से ज़्यादा हो चुकी है तो हमें कंद किस तरह से मोटा करना है, उसकी ग्रोथ को किस तरह से रेगुलेट करें, कौन सा PGR यूज करें, कौन सा एनपीके यूज करें, इस वक्त हमें डीएपी देना है या पोटास देना है, पोटास अगर देना है तो वो किस फॉर्मुलेशन में देना है, उसके साथ अपन को हमारे लहसुन का जो साइज है वो मोटा होने के साथ साथ चमकदार, ऊपर का जो पर्दा है वो भी इतना मजबूत हो कि हमारा जो कंद है वो फटे नहीं। साथ ही उसके जो रेट है जब हमारी मंडियों में हमारी फसल जाए उस वक्त हमें बढ़िया मिले। ये सब जानकारी लेके हाजिर हूँ दोस्तों, मैं इंद्रपाल यादव स्वागत करता हूँ आपका अपना यूट्यूब चैनल Desh ki jaan hamare kisan चैनल पर। किसान भाइयों, आप लोगों से मैंने वादा किया था जिस भी फसल को मैं लेता हूँ उसकी बुआई से और आखिरी कटाई तक कंप्लीट आपको समय समय पर वीडियो के माध्यम से जानकारी देता रहता हूं। सबसे पहले आप लोगों को मैं बताता हूं, कोई भी फसल हो, लहसुन हो या फिर कोई भी फसल हो, वो फसल ज़्यादा उत्पादन तभी दे सकती है जब तक उसके अंदर बीमारियां कंट्रोल में रहे, उनके जो पत्तियां होती है उसके अंदर हरापन हो, क्लोरोफिल आपकी पत्तियों के अंदर जितना ज़्यादा होगा समझ लीजिए आपका उत्पादन उतना ही ज़्यादा निकलेगा। आप ये सोच रहे हो कि यार हमारी लहसुन की फसल अब सौ दिन की हो चुकी है तो अब पत्तियों का खेल है वो खत्म हो चुका है, अगर ये पीली भी पड़ जाए, इसके अंदर thrips आ जाए या फंगस लग जाए तो भी हमारा कंद है वो इतना मोटा बन जाएगा, क्योंकि उसका जो तना है वो काफी मोटा हो चुका है। दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा सोलर प्लेट आपके घरों में लगी हुई होगी या फिर आपके खेतों के अंदर लगी हुई होगी। अगर सोलर प्लेट के ऊपर गर्द लग जाए, मतलब उस पर मिट्टी लग जाए या डस्ट आके लग जाए ऊपर, और उसको हम साफ न करें तो वो बिजली बनाना बंद कर देती। उसी तरह हमारे जो फसल का पौधा होता है उसकी जो पत्तियां होती है, जैसे कि ये, अगर इसके ऊपर पीलापन आ जाए, फंगस आ जाए और इसके ऊपर कोई भी बीमारी आ जाए तो ये अपना काम करना, मतलब ये अपना भोजन बनाना बंद कर देगी। और जिस टाइम पे ये अपना भोजन बनाना बंद कर देगा, समझ लीजिए आपका जो पौधे का विकास है, चाहे वो कंद का विकास हो, चाहे उसकी वेजिटेटिव ग्रोथ का विकास हो, चाहे उसके तने का विकास हो, वहीं पर रुक जाएगा। तो सबसे पहले तो अपन को क्या करना है, सबसे पहले अपन को इसको स्वस्थ रखना है। आप देख रहे होंगे जिन खेतों के अंदर फसल एकदम हरी भरी होगी, वो फसल और उसके अंदर जो कंद होगा वो भी बढ़िया तरीके से अपना जो साइज है उसको बना रहा होगा। तो अपन को सबसे पहले दोस्तों इस टाइम पे भी वही काम करना है कि एक तो अपनी फसल को अब thrips से बचा के रखना है, क्योंकि इस टाइम पर दिन का जो टेम्परेचर वो लगातार बढ़ता चला जाएगा और thrips अगर सही समय पर हमने कंट्रोल नहीं की ना तो वो फिर हमारे काबू में नहीं होगी और जितनी भी हमारी पत्तियां हैं उनका रस को चूस जाएगी। इस वक्त आप थायोमेथोक्सोम 25% डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में जो आता है, काफ़ी कंपनियां अलग अलग नाम से बनाती है, जैसे कि सिंजेंटा कंपनी बनाती है एकटारा के नाम से, आप ये यूज कर सकते हो। जो भी आपको आपके नज़दीक में जिस भी कंपनी का, बढ़िया कंपनी का थाइमोथोक्सम 25 परसेंट डब्ल्यू जी मतलब वेटेबल ग्रेनुअल फॉर्मुलेशन के अंदर आपको इंसेक्टिसाइड मिलता है, तो आप 100 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से अपने खेतों के अंदर यूज कीजिए। इसके साथ आप कोई भी इंसेक्टिसाइड जो आप पीछे यूज करते आ रहे हो वो भी मिला सकते हो। साथ इस वक्त जब हमारे मौसम का टेम्परेचर धीरे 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 अप होने लग गया है, तो आप थाइमोथोक्सम इंसेक्टिसाइड के साथ आप थाइफेनेट मिथाइल जो रोको के नाम से आता है बायोस्टेट कंपनी का, वो फंजीसाइड यूज कर लीजिए अपने खेतों के अंदर स्प्रे। आपके खेतों के अंदर, आपकी फसल के अंदर जो फंगस की समस्या, thrips की समस्या, ये दोनों एक साथ कंट्रोल हो जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों, हमारी फसल एकदम हरी भरी है, बीमारियों से बची हुई है, बहुत शानदार उसकी वेजिटेटिव ग्रोथ हो चुकी है, सौ दिन से पार हमारी फसल निकल चुकी है। अब हमारा जो दिमाग है वो एक जगह पे है बस इस तरह की अब हमारा जो कंद का विकास हो वो अच्छे से कैसे हो, मोटा कैसे हो। तो उसके लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि बहुत से किसान क्या करते हैं कि चाहे उनकी फसल पीली हो या फिर हरी हो, उसके अंदर बीमारियां लगी हो, चाहे कुछ भी, लेकिन उनके दिमाग में एक बात घूमती है कि यार कंद मोटा करने के लिए अपन को अब जीरो जीरो पचास जो एनपी के वाटर सोलबल आता है उसको स्प्रे करना है। मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आपकी भ्रांति दूर कर देता हूँ। अगर आपकी फसल एकदम हरी भरी है, सौ दिन के पार कर चुकी है, एक सौ पाँच, एक सौ दस दिन की हो चुकी है, तो आप एन पी के जीरो जीरो पचास यूज करें। अन्यथा अगर आपकी फसल के अंदर बीमारियों का प्रकोप है, फसल है वो पीली है, बढ़िया से ग्रो अभी कर नहीं पाई है, तना है पूरा अच्छे से फूल नहीं पाया है, पत्तियां हैं उनके अंदर जो फंगस की भी प्रॉब्लम है, कुछ thrips की भी प्रॉब्लम है, तो पहले से फसल रुकी पड़ी है, आप एक बार फिर सौ दिन या सौ दिन के पार एन पी के जीरो बावन चौंतीस का ही प्रयोग करें, क्योंकि एन पी के जीरो बावन चौंतीस के अंदर जो फास्फोरस की मात्रा होती है ना, वो आपकी फसल को कुछ दिन के लिए और हरा भरा रखे। पोटास का जो काम होता है ना मेनली, वो ये होता है कि आपकी जो पत्तियों के अंदर जितना कुछ बनाया हुआ है, जो उसने स्टोर करके रखा हो, उसको ट्रांसपोर्ट करके वो नीचे लेके जाएगी। अगर आपकी फसल कंदवर्गीय है तो वो कंद के अंदर लेके जाएगी, ट्रांसपोर्ट सिस्टम का काम करता है पोटास, मतलब परिवहन का काम करता है। जो आपकी पत्तियों ने बना के रखा हुआ है ना, जो भोजन या जो भी कुछ उसने अपने पत्तियों के अंदर स्टोर कर रखा है एक बढ़िया कंद बनाने के लिए या फिर अपनी फसल के अंदर बढ़िया उत्पादन लेने के लिए, तो आपकी फसल कंदवर्गीय है तो कंदवर्गीय फसल के अंदर जो पोटास अगर आप स्प्रे करोगे ऊपर से जीरो जीरो पचास, तो पत्तियों से और वो सीधे नीचे जड़ों के अंदर आ जाएगा। जड़ों के अंदर आने के बाद वो जो कंद है आपका, वो कंद फूलने लग जाएगा। तो आप लोगों को शायद दिमाग में ये बात आ चुकी होगी, कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। जीरो जीरो पचास का भी यूज करना है और एनपी के जीरो बावन चौंतीस का भी यूज करना है। एक बार फिर मैं बता देता हूँ आप लोगों को, अगर आपकी फसल हरी भरी है तो जीरो जीरो पचास यूज कीजिए स्प्रे में एक किलो पर एकड़ के हिसाब से, और अगर आपकी फसल के अंदर पीलापन है तो एनपी के जीरो बावन चौंतीस यूज कीजिए। जीरो बावन चौंतीस के साथ आप पर लीटर एक ग्राम बोरोन मिला सकते हो। अब बात करेंगे दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक की, जो हमारे चैनल पर लगातार क्वेरीज इस टाइम पर आ रही है जब फसल सौ दिन से पार हो जाती है। तो किसानों के दिमाग में एक कॉन्सेप्ट जो आज तक क्लियर नहीं हुआ कि यार इस टाइम पर अपन को pgr यूज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और pgr अगर हम यूज करें तो कौन सा टेक्निकल अपने खेतों के अंदर यूज करें।
दोस्तों, आप लोगों से मेरा निवेदन है, जितने भी किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए या जिन किसान भाइयों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वो यार चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक वीडियो को शेयर कीजिए। तो दोस्तों, pgr की अगर बात करें तो pgr के अंदर भी तीन चार टेक्निकल हैं जो लगातार अपने खेतों के अंदर अपन यूज़ करते हैं और जिनका बढ़िया जो रिजल्ट मिलता है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ एकदम क्लियर। देखिए, अगर आपकी फसल ज़्यादा ग्रोथ कर चुकी है, एकदम तेज़ी से ग्रोथ करती जा रही है, आपको डर लग रहा है कि यार कहीं कंद फट ना जाए, कहीं तना है वो फट ना जाए, और इसको रोकना है अपन को किस तरह से रोकें, तो इस अवस्था के अंदर आप जो बासफ कंपनी का लिहोसिन आता है ना, उसकी स्प्रे कर सकते हो। अगर आपकी फसल है वो बढ़िया से चल रही है, टेंशनबाजी है नहीं आपके दिमाग में, आपको ये पता है कि यार ग्रोथ है वो बहुत बढ़िया हो रही है, ऐसा कुछ होने वाला नहीं कि हमारा कंद फट जाएगा या फिर हमारा जो तना है वो फट जाएगा, अपन को तो सिर्फ इसकी ग्रोथ को रोकना है, ग्रोथ को रोक कर अपना कंद है उसको मोटा करना है। तो आप सिंजेंटा कंपनी का cultar आता है वो यूज कर सकते हो, पैक्लीब्यूट्राजोल। तीसरी जो अवस्था होती है दोस्तों, हमारी फसल के अंदर यार थोड़ा पीलापन है, बाकी ग्रोथ तो इसने बहुत अच्छी कर ली थी, अभी कुछ दिनों से अपन देख रहे हैं कि थोड़ा पीलापन आ गया, वो फंगस की वजह से आ गया। अब यार अपन को pgr तो यूज करना है, लेकिन pgr करें तो कौन सा यूज करें। उस अवस्था में आप सुमिटोमो कंपनी का जो टाबोली आता है जिसके अंदर पैक्लियोब्यूट्राजोल चालीस परसेंट होता है, उसको यूज कीजिए। अब ताबोली में यूज थोड़ा हल्का पीलापन में क्यों बता रहा हूँ आप लोगों को, देखिए अगर हल्का पीलापन है, अगर आप उसके अंदर लिहोसिन डालोगे तो ज़्यादा पीलापन आएगा उसके अंदर, अगर आप cultar भी डालोगे तो भी उसके अंदर, मैंने देखा ही, मेरी रिसर्च है, मेरी पर्सनल राय मैं आप लोगों को जो बता रहा हूँ, तो भी थोड़ा बहुत पीलापन आएगा। अगर आप टाबोली डालोगे ना तो टाबोली से मैंने देखा है जिन खेतों के अंदर हम टाबोली यूज करते हैं उनके अंदर ये एक तरह से फंजीसाइड का भी काम करता है। तो जहाँ पे पीलापन होता है वहाँ पे वो ग्रीननेस आती है इससे, टाबोली से। तो आप इन तीनों को अपनी फसल की तीनों अवस्थाओं के अंदर यूज कर सकते हो, जो भी आपको लग रहा है उसी हिसाब से। आपके दिमाग में अगर अभी भी कोई कॉन्सेप्ट चल रहा है वो क्लियर नहीं हो पाया तो आप कमेंट कीजिए, कमेंट का आपको उत्तर मिलेगा निश्चित तौर पर। तो धन्यवाद दोस्तों।